स्वागत है दोस्तों आपका Uttarakhand next exam YouTube channel में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी बारहवीं पास किया हुआ है और वो Uttarakhand में सरकारी जॉब पाना चाहते हैं, ठीक है। उससे संबंधित कि कैसे सरकारी जॉब, कौन-कौन सी पोस्टें होती हैं बारहवीं पास के लिए और उनका क्या लेवल होता है, क्या एग्ज़ाम का पैटर्न होता है और क्या सैलरी होती है, उन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे आज। और बेसिकली हम uksssc और UKPSC से संबंधित जो भी एग्ज़ाम होते हैं उनसे रिलेटिव ही बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख रहे होंगे आप दोस्तों कि Uttarakhand में दो संस्थाएँ हैं अभी वर्तमान में जो सरकारी नौकरियों से संबंधित एग्ज़ाम करवाती है। एक uksssc है और एक है UKPSC। uksssc की स्थापना भी हाल ही में 2014 में हुई है। इससे पहले यूबीटीआर जो ग्रुप सी लेवल के एग्ज़ाम करवाता था और UKPSC आपका 2001 से एग्ज़ाम करवा रहा है। इसमें आपको P C S, lower P C S से संबंधित ऐसे एग्ज़ाम देखने को मिलते हैं। आज हम बात करने वाले हैं अभी इस वीडियो में UKPSC से संबंधित कि कौन uksssc से संबंधित कि कौन कौन से एग्ज़ाम होते हैं। तो जो uksssc इसकी स्थापना मैंने बता दिया आपको 2014 में हुई थी और इसके बारे में आपको जानकारी चाहिए होती है कि कौन सा फॉर्म आया है, कब आया है, ये सब आपको इस वेबसाइट से S S triple S C dot U K dot G O V dot in, इसको आप नोट कर लें। इससे, इस पे ही आपको सारी जानकारी मिलेगी, ठीक है। और कौन कौन सी एग्ज़ाम है अब हम वो आगे बात करने वाले हैं। पहले आप देख लीजिए कि जो uksssc उसकी वेबसाइट कैसी है, ये आप देख रहे होंगे Uttarakhand subordinate service selection commission, Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भी नाम हिंदी में इसका नाम है। और इस टाइप से जो जो आप देख रहे होंगे आप, इस टाइप से इसका ये आपका पूरा पेज है आपका वेबसाइट का, जिसमें आप देख रहे होंगे आप इसमें रिक्रूटमेंट इंफॉर्मेशन और ओल्ड रिलीज रिजल्ट्स सभी जानकारी देखने को मिले होंगे आप इधर से। साथ में आप देख रहे होंगे सिलेबस है आपका, ओल्ड पेपर है, संवाद जो यूके संवाद अभ्यर्थियों के लिए होता है जो एग्जाम से संबंधित होता है। इसमें बताया जाता है कि कभी कुछ भी uksssc चेंज करता है किसी भी पोस्ट को लेके, कोई भी चीज़ होती है चेंजेज, तो वो आपको यहाँ पे दिखाया जाता है। साथ ही आप जो देख रहे होंगे यहाँ पे एग्जाम से संबंधित सभी सारी जानकारी दी जाती है। जैसे हाल ही में ही आयोग ने परीक्षा एक कार्यक्रम अपना जारी किया था तो उसकी जानकारी भी दी गई यहाँ पे। इस पर क्लिक करेंगे आप तो उससे संबंधित एक पीडीएफ आपके सामने खुल जाएगा। तो आप ये ध्यान रखें कि ये है आपकी uksssc की साइट, ठीक है। जो मैंने अभी वेबसाइट बताई आपको, अगर आप ये सर्च मारेंगे तो आपको इस टाइप से वेबसाइट देखने को मिलेगी और इस पर आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, पेपर मिलेंगे आपको, देख रहे होंगे आप, और आपको जो सिलेबस है वो भी देखने को मिलेगा और आंसर की, एग्जाम कैलेंडर सभी आपको इसी वेबसाइट से, बेसिकली आपका सारा काम इसी से होने वाला है कि फॉर्म भरने से लेके एग्जाम का रिजल्ट देखने तक, आंसर की सभी इसी चीज़ पर देखने को मिलेगा। अब आप हम देखेंगे कि uksssc कौन कौन से एग्जाम कराते हैं। मैंने कभी 16-17 एग्जाम इसमें लिए हैं जो, जो ट्वेल्थ पास और स्नातक के बच्चों के लिए है, तो उन सभी के लिए है। तो एक बार आप, मैं सिर्फ 17 से 18 और कुछ होंगे तो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा इस वीडियो पे तो आपको उससे संबंधित सारी जानकारियाँ भी धीरे धीरे मिलते रहेंगे। तो ये मैंने कुछ एग्ज़ाम लिए हुए हैं uksssc के से संबंधित एग्जाम है। इसमें आपका परीक्षा का नाम है, योग्यता है, अन्य योग्यता क्या क्या होती है और वेतनमान बताया गया है।
इसमें पहला एग्जाम लिया हमने सहायक अध्यापक, ठीक है, सहायक अध्यापक है, एलटी है। इसमें स्नातक होता है विज्ञान और कला वर्ग और वाणिज्य वर्ग, कॉमर्स के लिए, इन सभी के लिए होता है। जिसमें आप विज्ञान से ग्रेजुएट होते हैं उनके लिए होता है, विज्ञान या आर्ट्स या कॉमर्स से ग्रेजुएट के लिए होता है एलटी का, ठीक है। ये हर साल या हर एक से डेढ़ साल में ये एग्ज़ाम निकलते रहते हैं, ठीक है। इसका ग्रेड पे छियालीस सौ है और एवरेजन आपको इसमें सैलरी आपकी सिक्सटी प्लस सैलरी मिलती है, साठ साठ हज़ार प्लस सैलरी मिलती है इसमें। और जो नेक्स्ट एग्जाम है कनिष्ठ सहायक का, जिसमें ज़्यादातर बच्चे भरते हैं क्योंकि बारहवीं पास होता है। बारहवीं पास के बाद पहला एग्जाम होता है बच्चे के पास, यही होता है कि बारहवीं पास के बाद कनिष्ठ सहायक का। ये समस्त विभागों में है, जितने भी Uttarakhand में विभाग होते हैं, चाहे आबकारी हो, चाहे आपका वन विभाग हो, चाहे आपका पंचायती राज हो, चाहे आपका ग्रामीण विकास विभाग हो, चाहे जो भी विभाग हो, आपका नगर नगर पालिका हो, उन सभी में कनिष्ठ सहायक कनिष्ठ सहायक की ज़रूरत होती है। तो हर साल इसकी विज्ञप्ति वैसे निकलती रहती है, चार सौ पाँच सौ पोस्ट ऑलमोस्ट हर साल ही निकलती रहती है। इसमें क्या होता है कि इसमें एक टाइपिंग चाहिए होता है, टाइपिंग टेस्ट आपको क्वालिफाई होना करना होता है। किसी किसी में वो सर्टिफिकेट मांगता है, बट इस जब टाइपिंग टेस्ट वैसे हर किसी में नहीं मांगता। इसका जो ग्रेड पे होता है दो हज़ार होता है और इसमें आपको तीस से चालीस हज़ार सैलरी स्टार्टिंग में मिलती है, ठीक है, कनिष्ठ सहायक में। और ज़्यादातर बच्चे आप देखेंगे कि ट्वेल्थ पास के बाद इसकी भी तैयारी करते हैं, क्योंकि ये बाबू है, इसका प्रमोशन अच्छा होता है इसमें, इसलिए ज़्यादातर बच्चे इसकी भी तैयारी करते हैं। और जिनका स्नातक जो बीए या बीएससी कर रहे होते हैं, ग्रेजुएशन कर रहे होते हैं, वो भी ज़्यादातर इनको भरते हैं। नेक्स्ट आपका डेटा एंट्री ऑपरेटर होता है, वो भी बारहवीं पास के बाद होता है, इसमें भी टाइपिंग की जरूरत पड़ती है। और इसका जो लेवल होता है ग्रेड पे गई उन्नीस हज़ार या पच्चीस से तीस हज़ार के बीच इसकी सैलरी होती है। नेक्स्ट आपका व्यक्तिगत सहायक होता है, स्टेनो बोलते हैं जिसे। ये बारहवीं पास के बाद क्या जाता है, इसमें स्टेनो और टाइपिंग दोनों ही आनी चाहिए, शॉर्ट हैंड जिसे बोलते हैं, शॉर्ट हैंड आनी जरूरी है इसमें, ठीक है। इसका ग्रेड पे जो है अट्ठाईस सौ से छियालीस सौ तक अलग अलग विभागों में अलग अलग होता है। किसी में आपको अट्ठाईस सौ मिलेगा, किसी में आपको बयालीस सौ मिलेगा। जैसे हाई कोर्ट जो कोर्ट है हमारे, उसमें आपको छियालीस सौ भी मिलने को देखने को मिलेगा, बयालीस सौ मिलेगा, छियालीस सौ भी देखने को मिलेगा। पर बेसिकली और जो सम और विभागों में जब ज़रूरत होती है तो वहाँ अट्ठाईस सौ से, से नीचे नहीं है। अगर बात करें सैलरी की तो इसमें आपको पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये सैलरी इसकी होती है। नेक्स्ट है सभी की फेवरेट आपकी पुलिस आरक्षी, जो हमारी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती होती है, उसमें बारहवीं पास ही चाहिए होता है। फिजिकल इसमें अच्छा होना चाहिए। आपने देखा होगा सौ दो पेपर होते हैं इसमें, सौ सौ के दो, एक सौ का फिजिकल होता है और सौ का आपका रिटर्न होता है। तो दोनों में ही क्वालिफाई होना पड़ता है। अच्छे मार्क मार्क्स अगर आपके आएंगे तभी जाके आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर, कर पाएंगे। तो फिजिकल की जरूरत है इसमें ग्रेड पे दो वही है, दो हज़ार है आपका, और इसमें वही आपको पैंतीस से चालीस हज़ार, तीस से चालीस हज़ार के बीच, ठीक है, तीस से चालीस हज़ार के बीच आपकी सैलरी होती है और हर साल सैलरी बढ़ती है। तो इसलिए अगर आप तैयारी करना चाह रहे हैं इन सब इन चीज़ों की तो आप कर सकते हैं। और इनकी भी डिटेल वीडियो बाद में बनाऊंगा। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा और आप बताना किस विभाग से संबंधित आपकी जानकारी चाहिए तो उसकी वीडियो मैं अलग से बना के दे दूंगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट आपका पुलिस एसआई, ये आपका सब इंस्पेक्टर होता है, इसमें स्नातक होता है, इसमें फिजिकल भी इसमें अच्छा होता है, इसमें सिर्फ फिजिकल क्वालिफाई करना होता है। इसका ग्रेड पे पहले छियालीस सौ था, अब कर दिया गया है बयालीस सौ। और ये अगर बात करोगे आप एक पावर की, और अगर आप जनता की सेवा करना चाहते हैं और एक पावर वाली पोस्ट चाहिए तो ग्रुप सी लेवल पे आपको पुलिस एसआई ये आपको अच्छा ही एक, एक आपका ऑप्शन हो सकता है। और मैंने बताया आपको बयालीस सौ ग्रेड पे है तो आपको I think पचास पचास से साठ हज़ार के बीच आपकी सैलरी होगी, जो अगर इस, जिसका सिलेक्शन इसमें होता है तो पचास से साठ हज़ार के बीच इसकी सैलरी होती है। मैं फिर कह रहा हूँ, अगर किसी भी एग्जाम को रिलेटिव आपको जानकारी चाहिए, पूरी वीडियो चाहिए तो आप एक बार कमेंट करना, मैं आपको उससे संबंधित पूरी एक वीडियो बना के इस यूट्यूब पर पोस्ट कर दूंगा। नेक्स्ट आपका वन आरक्षी होता है, फॉरेस्ट गार्ड भी बोलते हैं इसे, बीट अधिकारी भी बोलते हैं। इसमें बारहवीं पास है, फिजिकल होता है, इसमें पच्चीस किलोमीटर की दौड़ होती है और ग्रेड पे इसका भी दो हज़ार है और इस दो हज़ार है तो और इस जो सैलरी तीस से चालीस हज़ार इसकी भी इतनी होती है। नेक्स्ट आपका आबकारी है, आबकारी में भी बारहवीं पास होता है, आबकारी ये भी आबकारी ठीक है, इसकी बारहवीं पास होता है और फिजिकल होता है इसमें भी, और ग्रेड पे इसका भी दो हज़ार है, ठीक है। बारहवीं पास के देख रहे होंगे बहुत सारे ऑप्शन हैं जो बारह पास करके आए हैं, बट ये कि तैयारी करनी पड़ेगी आपको, एक से डेढ़ साल की अच्छी सी तैयारी करनी पड़ेगी, चाहे आप घर से करो चाहे आप कोचिंग जाके करो, वो आप पे डिपेंड करता है। अगर आप अच्छी तैयारी करते हो तो यकीन मानो आपका एग्ज़ाम ज़रूर निकलेगा। और भी कुछ एग्ज़ाम है, उद्योग प्रबंधक देख रहे होंगे, स्नातक की इसकी क्वालिफिकेशन होती है और ग्रेड पे बयालीस सौ है। और सहायक समाज कल्याण अधिकारी ये भी स्नातक है, ग्रेड पे इसका भी अट्ठाईस सौ है। ग्राम विकास अधिकारी स्नातक है, ये सब ग्रेजुएट लेवल के हैं, जो अगर जो ग्रेजुएशन कर दिया है ग्रेजुएशन में है तो वो भी देख सकते हैं। हो सकता है आपका नेक्स्ट ईयर आपका फाइनल हो जाए इस ईयर फाइनल हो, तो आप इन एग्जामों की भी तैयारी कर सकते हैं। तो ग्राम विकास अधिकारी का है, ग्रेड पे चौबीस सौ है, तो चौबीस सौ वाले के एवरेज आप पैंतीस से पैंतालीस हज़ार के बीच की सैलरी होती है, चौबीस सौ ग्रेड पे वालों की। अट्ठाईस सौ की मैंने पहले पहले ही बता दिया गया, पैंतालीस से पचास हज़ार होती है, और जो चौबीस सौ ग्रेड पे है उनकी पैंतीस से पैंतालीस हज़ार के बीच होती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है ग्राम पंचायत विकास अधिकारी, ठीक है, ये सब स्नातक लेवल पे है। इसमें ट्रिपल सी ज़रूरी है, ट्रिपल सी ज़रूरी है, और इसकी जो ग्रेड पे है चौबीस सौ ही है, इसका भी वही पैंतालीस पैंतीस से पैंतालीस हज़ार इसकी सैलरी होती है। ट्रिपल सी कैसे करें, इसके लिए आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, नीली नेशनल लेवल की इंस्टीट्यूट है, उससे उसके द्वारा हर हर मंथ इसका फॉर्म भरा जाता है, उसके नेक्स्ट दूसरे मंथ में इसका एग्जाम होता है। जैसे मान लो अभी आप मई है, मई में ट्रिपल सी का फॉर्म भरते हैं तो जू, जून जुलाई जुलाई में आपका एग्ज़ाम होने हो जाएगा, ठीक है। तो अगर जिसने अभी तक ट्रिपल सी नहीं किया है वो कर लो, जो भी वो हर किसी के लिए ज़रूरी रहेगा, चाहे किसी भी एग्ज़ाम ये कोर्स होना ज़रूरी है।
नेक्स्ट है कि पशुधन प्रसार अधिकारी, इसको ठीक है, इसको एल भी तो लाइव एल भी बोला जाता है। स्नातक इसकी वो क्वालिफिकेशन होती है, बायो और एग्रीकल्चर वाले इसमें भर सकते हैं। बयालीस सौ इसका ग्रेड पे है, ठीक है। एक एग्रीकल्चर वो पशुधन प्रसार अधिकारी आप देखें पशुपालन से संबंधित है। नेक्स्ट है उद्यान निरीक्षक, हॉर्टिकल्चर एडीओ होता है ये। स्नातक इनकी इसकी क्वालिफिकेशन है बायो एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर इसकी क्वालिफिकेशन, और अट्ठाईस सौ इसका भी ग्रेड पे है। अट्ठाईस सौ मैंने बताया आपको कि आपका पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच इनकी सैलरी होती है। नेक्स्ट है आपका उद्यान पर्यवेक्षक होता है, उद्यान हॉर्टिकल्चर सुपरवाइजर, स्नातक इस, इस, इसकी ट्वेल्थ पास इसकी उस क्वालिफिकेशन होती है, और बायो एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर वाले और चौबीस सौ ग्रेड पे इसका होता है। नेक्स्ट है कि कनिष्ठ सहायक जेई होते हैं, जूनियर असिस्टेंट जूनियर इंजीनियर, और सिविल या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो भी हैं वो इसके लिए अप्लाई करते हैं, और ये ग्रेड पे इसका छियालीस सौ होता है। छियालीस सौ ग्रेड पे का आपको बता दूँ मैं, पैंसठ से साठ से पैंसठ हज़ार के बीच इनकी सैलरी होती है। और लैब असिस्टेंट ये स्नातक स्नातक स्तर के लिए भी होता है और कभी कभी ट्वेल्थ स्तर के लिए भी आते हैं। सभी विषय के लिए इनका ग्रेड पे आपका चौबीस सौ, हाल ही में निकला था तो उसके ग्रेड पे चौबीस सौ था, ठीक है, कितना चौबीस सौ। तो दोस्तों अगर आपको इसको पी डी एफ चाहिए होगी तो मैं पी डी एफ भी अपने Telegram चैनल पर डाल दूंगा, और Telegram चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से इसे ज्वाइन कर सकते हैं। मैं फिर कह रहा हूँ एक बार, और ये सारे एग्ज़ाम हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे एग्ज़ाम हैं जो जिनकी तैयारी आप कर सकते हैं। अभी आप अभी आगे वीडियो में बताता हूँ आपको। ये ट्वेल्थ पास वालों के मैंने बता दिया है, ये बहुत सुनहरा मौका है इतने एग्ज़ाम, और इसमें से ऑलमोस्ट हर एग्ज़ाम मतलब ये जो एग्ज़ाम है ये निकल पुलिस की कभी कभी साल इस बार थोड़ी लेट में निकली थी, ऐसा है कि अभी इस बार आया हुआ है, वन आर से भी आने वाली कुछ पोस्ट आने वाली है, कनिष्ठ सहायक हो गए, डेटा एंट्री हो गई, इनके तो हर साल ही एग्ज़ाम फॉर्म आते हैं। तो जो दोस्त कहते हैं कि Uttarakhand में फॉर्म नहीं आते हैं, तो दोस्त आप गलत हो, Uttarakhand में फॉर्म आते हैं। अब बात करेंगे UKPSC की, तो स्थापना मैंने बताई 2001 में, और ये आपकी उसकी वेबसाइट है P S C dot U K dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको ये देख ये देखने को मिलेगा। तो ये है आपकी UKPSC की वेबसाइट है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग। रिक्रूटमेंट आपको जो भी देखना है यहाँ मिलेगा, एडमिट कार्ड, आंसर की, रिजल्ट। तो मतलब दो वेबसाइट ऐसी हैं जिसके अगर आपको Uttarakhand में जॉब चाहिए, बेसिक जॉब से, वो आपको यहाँ देखने को मिलेगी। UKPSC से संबंधित मैंने अभी किसी एग्जाम के बारे में अभी वीडियो नहीं बनाई। अगर आप बोलोगे तो मैं इससे संबंधित भी एक वीडियो बना दूंगा जिसमें सारा मैं बता रहा हूँ, उसमें पीसीएस है, लोअर पीसीएस है, जिसमें एसडीएम हो गया, ठीक है, और तहसीलदार हो गया, आपका आपका नायब तहसीलदार हो गया, ठीक है, खंड विकास अधिकारी हो गया, पुलिस अधीक्षक हो गया, और ऐसी बहुत सारे एग्जाम है, एपीएस हो गया, अपर सचिव, फॉरेस्ट रेंजर हो गया, और ऐसी बहुत से एग्जाम हैं जिनको मैं कवर करके आपको बता दूंगा। पर फिर कह रहा हूँ, अगर जो बारहवीं पास है एक बार इस तो दोस्तों जो बारहवीं पास है वो इन एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया। और इनसे रिलेटिव आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और जो भी बच्चे हों आपके जानने में, भाई बहन जो भी हो, जिनने भी बारहवीं पास किया है, वो एक बार उनको ये वीडियो ज़रूर दिखाएं ताकि वो अपने हिसाब से अपना जॉब चुन लें और जो तैयारी करना चाहते हैं वो बिल्कुल तैयारी करें। और तैयारी करना एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि देखिए कोई भी कोर्स करेंगे आप उसके बाद आपको तैयारी करनी होती है, चाहे कि उस उसी एग्ज़ाम से रिलेटिव हो। तो आप अब आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको क्या करना है। मैंने आपको बता दिया कि दो टाइप से आपको यहाँ Uttarakhand में जॉब मिल जाती है। और अगर आपको UKPSC की डिटेल वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। और मुझे पीडीएफ है, मैं इसे भी अपने Telegram चैनल पर डाल दूंगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर डाल दूंगा। और आपको वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Uttarakhand.